तो ये एक बोलते हैं ना, सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है। देखो भाई स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन मिल रहा है, कितना सुंदर सा है और ये चीज़ आपको बेस मॉडल में मिल रही है तो बहुत ही सही हो गई। और देखो बेस मॉडल में आपको जो है ऑटोमेटिक एसी मिल रहा है। भाई मैं इतनी चीज़ें बता चुका हूँ, इतने फीचर्स हैं इस गाड़ी के अंदर, क्या ही कहने उस चीज़ के। ट्रैक्शन कंट्रोल देख रहे हो, idle start and stop button है, आईआरवीएम मैनुअली एडजस्टेबल हो गए भाई। यार क्या बात, वैनिटी मिरर मिल रहा है यार, ये चीज़ देखो, वो भी ड्राइवर साइड। तो भाई दोस्तों एक बार जो है स्टीयरिंग व्हील देख लेते हैं, तो भाई टिल्ट तो देखो मिल रहा है, बाकी टेलीस्कोपिक मिलता है नहीं मिलता है देखते हैं। वन टू थ्री। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सागर एंड स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी बेस मॉडल गाड़ी से मिलवाने वाला हूं जो दिखने में ना बिल्कुल भी बेस मॉडल नहीं लगती। इनफैक्ट वो आपको ऐसा फील होगा कि आपने जो है एक हायर मॉडल लिया है या फिर आपने टॉप मॉडल लिया है। वो चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ कौन सी गाड़ी है और गाड़ी इतनी ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी है, अभी हाल ही में जो है गाड़ी रिलीज़ हुई है, तो आज उसी की बात करेंगे। तो दिखाता हूँ कौन सी गाड़ी है वो। दोस्तों बात कर रहे हैं हम इस grand vitara की। ये है दोस्तों grand vitara का बेस मॉडल जो कि है सिग्मा। और भाई मैं एक बात बता दूं, ये कहीं से भी ना बिल्कुल बेस मॉडल नहीं लगता। सीरियसली बोल रहा हूं, आप सामने आके देखेंगे आप बोलोगे भाई सब चीज़ें तो टॉप मॉडल वाली है, फिर बेस ये बेस मॉडल हुआ कैसे? तो बेस मॉडल हुआ कैसे वो सारी चीज़ें बताऊंगा। देखो कुछ फीचर्स जो हैं वो ज़रूर मिसिंग है, नहीं तो ये टॉप मॉडल हो जाता। तो फिलहाल जो है बेस मॉडल है और कहीं से भी आपको ऐसा फील नहीं होने वाला। छोटे मोटे जो हैं फीचर्स की कमी है इसके अंदर, वो सारी चीज़ें जो हैं आज के वॉक अराउंड में हम पूरी करने वाले हैं। तो सबसे पहले भाई साहब लुक की बात कर लूँ, लुक तो इतना सेक्सी लुक है ना इस गाड़ी का, और एकदम ही जब से गाड़ी आई है, लॉन्च हुई है ना, तब से एक अलग सा जो तहलका सा है मचा दिया है। और इसके राइवल्स की बात की जाए, आपको पता ही है दूसरे कंपनी के राइवल्स जो हैं इसके आने से कहीं ना कहीं बोल सकते हैं मार्केट में जो है गर्मा गर्मी हो चुकी है। तो फिलहाल आज इसी की बात करेंगे। तो sigma variant खड़ा है। सबसे पहले बता दूं इसका एक शोरूम प्राइस, तो भाई एक शोरूम प्राइस आपको पड़ता है दस लाख पैंतालीस हज़ार रुपये का। और बात कर लें अगर इसके ऑन रोड प्राइस की, तो लगभग साढ़े बारह लाख रुपए के आसपास जो है ये आपको कॉस्ट करती है। तो अभी आप देख रहे हैं इसका फ्रंट फेशिया एंड देख सकते हैं कितना जो क्रोम है यहाँ पे यूज़ किया गया है, और ये जितना क्रोम यहाँ पे अभी आपको दिख रहा है ये सेम जो है आपको टॉप मॉडल में भी मिलेगा। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं यहाँ पे बीच में आपको ग्रिल मिल जाती है, वो भी पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर। तो ये चीज़ें हैं ना, छोटे छोटे एलिमेंट्स का जो है इस बार मारुति ने बहुत ज़्यादा ख्याल रखा है। बड़ा सा आपको यहाँ पे लोगो मिल रहा है सुजुकी का। एंड यहाँ पे देखो सबसे खूबसूरत जो लगते हैं वो इसके ये टर्न इंडिकेटर्स प्लस जो है ये डीआरएल्स का जो है ये काम करते हैं। एक बार मैं आपको चला के दिखाता हूँ कैसा इसका जो है लुक आने वाला है। दोस्तों कुछ ऐसे जो है यहाँ पे आपको डीआरएल्स मिल जाते हैं, ये डीआरएल्स का काम भी करेंगे प्लस जो है टर्न इंडिकेटर जैसे अभी आपको दिख रहे हैं एकदम क्यूब स्टाइल के हैं जो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। नीचे अगर आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको जो है प्रोजेक्टर बेस जो है हेडलैम्प यूनिट मिलता है। ये आपका एलईडी के अंदर है तो व्हाइट लाइट मिलने वाली है। सराउंड के अंदर यहाँ पे आपको जो है मैट ब्लैक फिनिश दी गई है, बहुत ही बढ़िया लगता है। नीचे स्किड प्लेट आपको सिल्वर मिल रही है।
तो यहाँ से मुझे कहीं भी नहीं लग रहा ये बेस मॉडल है, जैसे कि आपको बताया था। बाकी गाड़ी बहुत फैंटास्टिक है, साइज वाइज जो है गाड़ी का बहुत ही लंबा है, छब्बीस सौ एम एम की जो है यहाँ पे आपको दोस्तों ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। तो अब ये रही थी फ्रंट की कहानी। अब आ जाते हैं साइड प्रोफाइल पे, जो कि बहुत ज़्यादा सेक्सी है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले इसकी चाबी की। तो चाबी आपको टिपिकल जो है नेक्सा वाली ही मिलने वाली है। तो यहाँ पे लॉक एंड अनलॉक का ही है सिर्फ और स्विच। और एक अच्छी चीज़ आपको बताता हूँ भाई, इस गाड़ी में आपको मिलने वाला है स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन। तो आप सोच सकते हैं बेस मॉडल में इतने सारे फीचर्स आपको मिल रहे हैं। ये जो चीज़ें है ना, मारुति ने ला के ना Game ही चेंज कर दिया। एक बार आपको साउंड सुना देता हूँ सबसे पहले। ये है इसके अनलॉक की साउंड और ये है इसकी लॉक की साउंड। तो ऐसी रही कुछ कहानी। बाकी अब देखिए साइड की बात कर लेते हैं तो साइड में गाड़ी बहुत ही लंबी है, छब्बीस सौ एम एम का जैसा आपको बताया कि व्हील बेस मिल जाता है, 210 एम एम की बहुत ही बेहतरीन जो है यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। तो ये रहा कुछ कहानी। बाकी मुझे जो डिज़ाइन है ना पर्सनली बहुत बढ़िया लग रहा है। आप क्या कहते हैं ज़रूर बताना, आपको ये जो grand vitara का बेस मॉडल है कैसा लग रहा है। सबसे पहले अब आ जाते हैं इसके व्हील पे। तो ये देखिए भाई, व्हील साइज जो है यहाँ पे 215 60 आर 17, तो भाई 17 इंच के अच्छे खासे व्हील मिल रहे हैं। तो ये चीज़ मैं बहुत बढ़िया बोल सकता हूँ कि 17 इंच का अच्छा खासा व्हील दिया है। छोटा भी दे सकते थे बट इस चीज़ में कॉस्ट कटिंग बिल्कुल नहीं की गई है, तो बहुत सही चीज़ है। व्हील कैप आपको मिलते हैं जो कि फिलहाल जो है अभी अंदर रखे हुए हैं। बाकी यहाँ पे व्हील आर्च क्लैडिंग मिल रही है जो काफ़ी अच्छा जो लुक है इस गाड़ी को बना देती है। प्लस यहाँ पे भी पूरी की पूरी जो क्लैडिंग है पूरी पीछे तक जाती है, तो बहुत ही बेहतरीन जो है यहाँ पे लुक आ रहा है गाड़ी का। ए पिलर आपका देखो यहाँ पे बॉडी कलर्ड है, साथ ही टर्न इंडिकेटर्स देखो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं इसके अंदर ओ आर वी एम से। तो ये देखो, नहीं तो नॉर्मली क्या होता है हमने देखा है मोस्टली कि बेस मॉडल में यहाँ पे मिलता है। तो ये चीज़ों में बोल सकता हूँ भाई भर भर के जो है यहाँ पे फीचर्स मिले हैं। और ये देखो यहाँ पे आपको दोस्तों रिक्वेस्ट सेंसर मिल रहा है। तो ये देखो, कभी देखा आपने बेस मॉडल में आपको ये चीज़ें मिल जाए? ये मिलती हैं मोस्टली आपको टॉप मॉडल में, बट grand vitara अगर आप लोगे बेस मॉडल तो ये चीज़ आपको यहाँ पे बेस मॉडल में मिल जाती है। बी पिलर ये आपका ब्लैकड आउट हो गया। ऊपर देखो शार्क फिन एंटीना भी मिल रहा है। और ग्लास एरिया की बात की जाए तो काफ़ी बड़ा जो है ग्लास एरिया मिलने वाला है। यहाँ पे आपको क्वार्टर ग्लास पैनल भी जो है वो भी मिलेगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, अंदर बिल्कुल भी आपको जो है सफोकेशन या क्लॉस्ट्रोफोबिक वाला जो फील है वो चीज़ नहीं होने वाली। तो ऐसा कुछ रहा साइड का लुक। अब क्या करते हैं इसके पीछे का देख लेते हैं हालचाल क्या है, क्या क्या चीज़ें मिलेंगी। और मैं सीरियसली बता रहा हूँ, आगे का जितना बढ़िया डिज़ाइन था उससे अच्छा डिज़ाइन आपको पीछे का लगने वाला है। तो चलिए पीछे चलते हैं। तो दोस्तों अब जान लेते हैं पीछे का हालचाल। तो ये देखिए क्या लग रही है ना गाड़ी, ये पूरा का पूरा आपको यहाँ पे एलईडी के अंदर मिल रहा है। तो आप सोच सकते हैं यहाँ पे ये फुल ऑन जो है ये पूरा का पूरा डिज़ाइन जो है बहुत ही प्यारा है। प्लस एलईडी के अंदर ट्रीटमेंट है, I think दिख रहा होगा अभी आपको लाइट में एक्चुअली इतना ज़्यादा पता नहीं चल रहा, बट रात में ना ये चीज़ बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। और एक चीज़ बताना भूल गया था, जो टायर्स हैं इसके चारों टायर्स के अंदर आपको दोस्तों डिस्क ब्रेक मिल रही है। तो बेस मॉडल में आपको फोर व्हील्स के अंदर डिस्क ब्रेक मिल रही है, तो ये चीज़ बहुत ही कमाल की हो जाती है। साथ ही स्मार्ट हाइब्रिड यहाँ पे आपको टेक्नोलॉजी मिल रही है जो कि काफ़ी बढ़िया हो जाता है, जिसकी वजह से जो इसकी माइलेज है वो काफ़ी बढ़िया हो जाएगी।
बाकी यहाँ पे आप देखिए डीफॉगर मिल जाता है, हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प मिल रहा है। देखो बेस मॉडल में डीफॉगर मिल गया, कितना सही है। बस इसमें आपको दोस्तों एक कैमरा नहीं मिलता। यहाँ पे आपको grand vitara की बैजिंग मिल गई है, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये डिज़ाइन। तो मैं कह सकता हूँ पीछे वाला डिज़ाइन भी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है और कहीं ना कहीं आगे से ज़्यादा जो डिज़ाइन है पीछे वाला वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। टर्न इंडिकेटर्स यहाँ पे देखो नीचे हैं, आपको दिख रहे होंगे यहाँ पे, एंड ये है आपका रिवर्स लैम्प और ये आपको रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं दो। बाकी बात कर लेते हैं अगर इसके पार्किंग सेंसर्स की, तो वन टू थ्री फोर चार आपको यहाँ पे पार्किंग सेंसर्स मिल रहे हैं। तो यहाँ पे भी कोई कॉस्ट कटिंग नहीं की गई है। नीचे आपको जो है स्किड प्लेट मिल जाती है। तो ये रहा पूरा का पूरा डिजाइन एंड एक अच्छा सा लुक आ रहा है। देखो ऐसे जो है ना शेप, शेप की बात की जाए तो बहुत ही प्यारी जो है यहाँ पे शेप मिल रही है। तो ऐसा कुछ रहा पीछे का। अब क्या करते हैं, ड्राइवर डोर की तरफ चलते हैं और देखते हैं वहाँ क्या क्या चीज़ें जो हैं अंदर ऑफर होने वाली हैं और पूरा का पूरा कैबिन का एक्सपीरियंस कैसा होता है। तो भाई एंट्री ऐसे होगी, इस बटन को दबाते ही गाड़ी का जो है डोर खुल जाता है। एक बार लाइट को यहाँ से बंद कर देते हैं और ऐसा कुछ देखो लुक रहने वाला है। बेस मॉडल के अंदर दोस्तों डुअल टोन मिल रहा है। ब्लैक और बेज का जो कॉम्बिनेशन है वो तो आपने बहुत देखा होगा, बट यहाँ पे दोस्तों आपको ब्लैक प्लस ये जो ब्राउन कलर का टेक्सचर है बहुत ही बढ़िया लग रहा है। ये प्लास्टिक ज़रूर है बट बढ़िया क्वालिटी का प्लास्टिक है। साथ ही यहाँ पे सिल्वर जो है ग्लॉसी फिनिश मिल रही है, यहाँ पे अच्छा सा क्रोम का हैंडल मिल रहा है। और ये देखो सॉफ्ट टच पैडिंग यार, <laughs> आप खुद सोचो भाई, मुझे कहीं से भी फील नहीं हो रहा कि ये एक बेस मॉडल का जो है आ, मैं डोर देख रहा हूँ अभी। बाकी ये देखो यहाँ पे आपको ओ भी जो है ऑटो फोल्डिंग मिल जाते हैं, कितनी ज़बरदस्त बात है। सारे के सारे पावर विंडोज़ हैं, auto down and auto up का जो है यहाँ पे फंक्शन मिल रहा है। साथ ही नीचे यहाँ पे वाटर बोतल है। तो दोस्तों नीचे अगर बात कर ले तो यहाँ पे आपको स्पीकर मिल जाते हैं। सिर्फ फ्रंट के जो है दो स्पीकर्स मिलते हैं, पीछे जो है सिर्फ और सिर्फ जो है आपको ग्रिल मिलेगी। तो यहाँ पे आपको बाकी म्यूजिक सिस्टम की बात कर लें तो म्यूजिक सिस्टम इसमें एक्चुअली प्रेजेंट नहीं है, बट आगे के स्पीकर्स ही हैं, ये चीज़ बहुत सही है। बाकी बात कर लें यहाँ पे हाइट की, तो देखो यहाँ पे आपको हाइट एडजस्टमेंट मिली है। तो बेस मॉडल में ये सारे चीज़ें मिलना तो ये एक बोलते हैं ना सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है। बाकी चीज़ें जो है अंदर बैठ के देखते हैं क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं। उससे पहले एक चीज़ पे नज़र जा रही है, वो सबसे पहले वो जाती है इस पे, जिसके बारे में हमने आपको पहले बताया था। देखो भाई स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन मिल रहा है, कितना सुंदर सा है और ये चीज़ आपको बेस मॉडल में मिल रही है, तो बहुत ही सही हो गई। अब अंदर चलते हैं और बैठते हैं और देखते हैं क्या क्या फीचर्स जो हैं इस गाड़ी के अंदर मिलेंगे। तो दोस्तों बैठ चुका हूं grand vitara के बेस मॉडल के अंदर। तो भाई बेस मॉडल कौन कहता है इसको बेस मॉडल, इतना जबरदस्त लग रहा है ना। कैबिन देखो यार, बहुत ही सेक्सी सा कैबिन है और मैं बोल सकता हूं कि आर एन डी जो है बहुत तगड़ी जो है इस गाड़ी पे की गई है। डिजाइन बहुत ही सही है, बहुत बड़ा सा जो है यहाँ पे आपको एकदम ऐसा कॉकपिट वाला फील आ रहा है। और एक चीज़ है, बस ये चीज़ आपको यहाँ नहीं मिल रही, बाकी जो गाड़ी में बहुत सही है, दो एयर बैग्स मिल रहे हैं। डिजाइन देखो, ब्लैक कलर है, सिल्वर कलर है, यहाँ पे जो है ब्राउन जो है कलर मिल रहा है। बहुत ही अच्छा टेक्सचर टाइप का डिजाइन है।
और देखो बेस मॉडल में आपको जो है ऑटोमेटिक एसी मिल रहा है। भाई मैं इतनी चीजें बता चुका हूँ, इतने फीचर्स हैं इस गाड़ी के अंदर, क्या ही कहने उस चीज के। ट्रैक्शन कंट्रोल देख रहे हो, idle start and stop button है, नीचे बारह वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। कमाल के जो है गाड़ी का जो है लुक लग रहा है। बाकी पूरा का पूरा जो है बोनेट यहाँ से विजिबल है। और बात की जाए देखो स्टीयरिंग व्हील की तो राउंड मिल रहा है, फ्लैट बॉटम मिलता है आजकल, बट फिर भी जो राउंड है ना उसका अलग ही चार्म आता है। बीच में लोगो आ गया, साइड में आपको बटन्स मिल जाते हैं, ये चीज बहुत सही है। दोस्तों एक बार जो है स्टीयरिंग व्हील देख लेते हैं, तो भाई टिल्ट तो देखो मिल रहा है, बाकी टेलीस्कोपिक मिलता है नहीं मिलता है देखते हैं। वन टू थ्री, ओ भाई यार क्या बात है, ये चीज भी आपको यहाँ पे मिल रही है। तो आप देखो बेस मॉडल, यार लोग आजकल टॉप मॉडल्स में ये चीजें नहीं देते, बट मारुति ने भाई आपको जो है बेस मॉडल में ये सारी चीजें दी हैं। बहुत ही सुंदर लग रहा है मुझे अल्टीमेटली, बहुत अच्छा कंफर्ट आ रहा है। सीट्स जो हैं काफी कंफर्टेबल है आगे की, बहुत ही बढ़िया। आर्मरेस्ट ये देखो आप, आर्मरेस्ट मिल जाता है, वो भी स्लाइडेबल, क्या बात है। और अंदर जो है स्टोरेज भी मिल रही है, तो ये चीज बहुत सही हो गई। स्पेस यहाँ पे भी मिल रहा है, काफी बढ़िया है। बाकी अब देख लेते हैं इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो कि होने वाला है डिजिटल, जैसा कि हमें दिख रहा है। उसके लिए एक बार बटन को दबाता हूं मैं, ये देखो कितना खूबसूरत सा लग रहा है ना ये, ये देखो बिल्कुल बलेनो वाला जो स्टाइल है वो यहाँ मिल रहा है। दो तरफ आपको यहाँ पे एनालॉग मिल रहा है, बीच में पूरा का पूरा फुल ऑन जो है कलरफुल जो है आपको यहाँ पे डिस्प्ले मिल रहा है, तो काफी बढ़िया है। दोस्तों एक बार जो है गाड़ी को स्टार्ट करके इसका एनवेच लेवल भी देख लेते हैं। तो यहाँ प्रेस किया और भाई गाड़ी हो गई है स्टार्ट, एकदम शांत है। और गाड़ी में एक बार एसी चला लेता हूँ, क्योंकि जो है गर्मी लग रही है थोड़ी सी, तो यहाँ पे एसी को कर लिया हमने ऑन। भाई गाड़ी जो है बहुत ज़्यादा बोल सकता हूँ साइलेंट है, काफ़ी अच्छी लग रही है। बाकी यहाँ पे आपको देखो फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिल रहा है, ये सारा कुछ आ गया। और ये रहा इसका ग्लव बॉक्स जो कि आप देख रहे हैं, और कोई भी आपको यहाँ पे कोल्ड तो नहीं मिलता, बट स्पेस जो है अच्छा खासा मिल जाता है। I R V M manually adjustable हो गए भाई, यार क्या बात, वैनिटी मिरर मिल रहा है यार, ये चीज देखो, वो भी ड्राइवर साइड। तो भाई पता नहीं क्या किया है मारुति ने, एकदम सा मैं बोलता हूँ ना, बोलते हैं एकदम जज्बात जो है वही बदल दिए मारुति ने, कमाल कर दिया। साथ ही यहाँ पे देखो आपको हेलोजन लाइट्स मिल रही हैं, वैनिटी मिरर यहाँ पे जो है यहाँ पे भी मिल जाता है, थोड़ा साइज जो है बड़ा हो जाता है। ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पे एडजस्टेबल मिल रहा है। तो भाई कमाल के फीचर्स हैं। और कैबिन की बात की जाए तो कैबिन का फील जो है अल्टीमेटली एकदम प्रीमियम आ रहा है, क्योंकि ये नेक्सा की तरफ से प्रोडक्ट आता है तो काफी प्रीमियम जो है गाड़ी को बना दिया है। तो ऐसा रहा कुछ लुक। अब क्या करते हैं दोस्तों, अब चलते हैं सेकंड रो की तरफ और देखते हैं कितना जो स्पेस है वो हमें मिलने वाला है। अब बात आ जाती है इसके सेकंड रो की, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी डुअल टोन के अंदर मिल रहा है, ब्लैक है, ब्राउन है, यहाँ पे सॉफ्ट टच पैडिंग है, साथ ही यहाँ पे पावर विंडोज है, सिल्वर का काम किया गया है, क्रोम का काम किया गया है, नीचे वाटर बोतल का ऑप्शन है। साथ ही यहाँ पे जो स्पीकर की ग्रिल है इसके अंदर स्पीकर्स नहीं है, बट कोई बात नहीं, इतने फीचर्स मिल गए तो इतने छोटे छोटे फीचर्स को तो हम बाद में भी एडजस्ट कर लेंगे। तो बाकी अंदर बैठते हैं, स्पेस देखो काफी बढ़िया लग रहा है। एक चीज आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, देखो तीन हेडरेस्ट है, वो भी एडजस्टेबल। भाई यहाँ पे आपने देखा होगा मोस्टली गाड़ियों में अलग अदर ब्रांड्स जिसका मैं नाम नहीं लूंगा फिलहाल, वहां पे आपको फिक्स मिलते हैं, बट यहाँ पे देखो आपको एडजस्टेबल मिल गए तीनों के तीनों बेस मॉडल के अंदर। साथ ही यहाँ पे देखो भाई आर्मरेस्ट मिल रहा है, साथ में दो कप होल्डर्स का ऑप्शन है, क्या बात है। फैब्रिक देख सकते हो आप, बहुत ही प्यारा जो है कुशनिंग है और डिजाइन भी बहुत बढ़िया है। ब्लैक एंड यहाँ पे भी जो है ब्राउन का कॉम्बिनेशन है, बोल सकता हूँ चॉकलेट ब्राउन या चेस्टनट ब्राउन का जो है यूज किया गया है। बाकी अंदर बैठ के देखते हैं कैसा सो स्पेस है वो मिलेगा। तो भाई पीछे बैठा हूँ और देखो स्पेस, भाई इसको कहते हैं मारुति, क्योंकि ये जो स्पेस है ना, ये मारुति को बहुत बखूबी पता है कि कस्टमर को एक्चुअली चाहिए क्या। कस्टमर को चाहिए इतना अच्छा खासा स्पेस, तो ये बहुत सही हो जाता है। ये गाड़ी ना भाई आपकी क्रेटा सेल्टॉस को कम्पीट कर रही है और बहुत ही ज़बरदस्त जो है यहाँ पे कंपटीशन मिल रहा है। स्पेस बहुत बढ़िया है, कुशनिंग एक्सीलेंट है भाई, मज़ा आ गया। बाकी यहाँ पे आपको जो है एसी वेंट्स मिल जाते हैं, बहुत सही है। पीछे आपको मिल रहे हैं, नीचे आपको स्पेसेस मिल रहे हैं, तो बेस मॉडल में एसी वेंट आ गया, सब कुछ आ गया। और लाइट देखो भाई, तो अदर ब्रांड्स यहाँ पे देखो एक लाइट मिल जाती है, बट यहाँ पे ख्याल रखा गया आपकी लाइट्स का, तो यहाँ पे भी लाइट है और यहाँ पे भी लाइट है। ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे एडजस्टेबल मिल जाते हैं। और एक चीज़ और है, ये देखो सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट भी दोस्तों इसमें मिल रहा है, तो काफ़ी कमाल के फीचर्स हैं। A B S, E B D, E S P, तमाम तरीके के जो है सेफ्टी फीचर्स जो हैं आपको इस गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। ये चीज़ देखो दोस्तों, यहाँ पे आपको जो है एडजस्टेबल जो है आपकी सीट बेल्ट मिल रही है। तो ये सारे फीचर्स रहे। मैं अभी बता सकता हूँ गाड़ी बहुत ही एक्सीलेंट है और जिस प्राइस रेंज में आ रही है उस प्राइस रेंज में दोस्तों इसको आप हाथों हाथ ले लो, बहुत ही अच्छी डील है। अगर आप चाहते हो, अगर आपका बजट है साढ़े बारह लाख का, तो आप इस गाड़ी को बिल्कुल आंख बंद करके ले सकते हो। फिलहाल जो है दोस्तों अब चलते हैं इसके बूट स्पेस पे और देखते हैं कितना स्पेस जो है मिलने वाला है। तो भाई अब बात आती है इसके बूट स्पेस की, तो यहाँ पे एक जो है स्विच दिया गया है, उसको प्रेस करते ही जो है इतना बड़ा सा जो है यहाँ का बूट स्पेस खुल जाता है। जैसे बात कही थी आपको यहाँ पे व्हील कैप मिलते हैं, तो भाई ये रहे इसके व्हील कैप्स जो फिलहाल जो है अभी लगाए नहीं गए। और ये देखो अब स्पेस फ्लैट मिलता है एकदम, बहुत ही सही है। 373 लीटर्स का जो है बूट स्पेस मिल रहा है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। बाकी 60-40 स्प्लिट मिल रहा है, तो अपने अकॉर्डिंग जो है आप सीट को डाउन करके और ज़्यादा जो बूट है उसको यूज़ कर सकते हैं। साइड में स्पेसेस मिल गए, ये चीज़ सही है। बाकी यहाँ पे एक बार स्पेयर व्हील भी चेकआउट कर लेते हैं। तो भाई यहाँ पे बात कर लें इसके स्पेयर व्हील की, तो 215 60 17, तो भाई सेम जो है आपको व्हील साइज मिल रहा है, तो कहीं भी कॉस्ट कटिंग नहीं की गई है। पार्सल ट्रे जरूर यहाँ पे आपको मिसिंग है, वो चीज़ आप बाद में लगा सकते हैं। तो ऐसा कुछ अच्छा खासा स्पेशियस जो है यहाँ पे आपको बूट मिल जाता है। तो अब इसको यहाँ से बंद कर देते हैं और आगे चलते हैं इंजन बे की तरफ। उसको खोलने के लिए करना क्या है, यहाँ जाना है और यहाँ से जो है इसके बोनट को एक्सेस कर लेते हैं और देखते हैं कैसा जो इंजन है वो इसके अंदर मिलेगा। तो भाई बारी आ जाती है इसके इंजन बे की। तो भाई यहाँ पे अगर बोनट की बात करूँ तो काफ़ी हैवी है और मैं कह सकता हूँ गाड़ी में जो है अच्छा खासा जो है काम किया गया है इसकी बिल्ड क्वालिटी को लेके। बाकी यहाँ पे इंसुलेशन आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया मिल रही है। ये रहा इंजन, इसका कुछ ऐसा 1.5 लीटर का जो है यहाँ पे K15C वाला आपको इंजन मिल रहा है। एंड ये है स्मार्ट हाइब्रिड वाला दोस्तों, जो प्रोड्यूस करता है 102 bhp की पावर और 136 Nm का जो है यहाँ पे टॉर्क मिल जाता है। और कंपनी जो है इसकी एवरेज की बात करी जाए तो कंपनी ऑलमोस्ट जो है 22 की अप्रॉक्स जो है माइलेज क्लेम करती है। तो आप सोच सकते हैं इतने बड़े इंजन के साथ आपको इतनी बेहतरीन माइलेज मिल रही है। ये चीज़ जो है संभव हो पाई है सिर्फ और सिर्फ मारुति की वजह से। तो ऐसा कुछ रहा। बाकी स्पेसेस आप देख सकते हैं थोड़े बहुत आपको दिख रहे होंगे। बाकी जो है प्लेसमेंट बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से की गई है। फिलहाल जो है इसके इंजन हुड को जो है बंद कर देते हैं, काफ़ी भारी है इसका इंजन हुड। दोस्तों यहाँ पे जो है हमने अपना पूरा का पूरा वॉक अराउंड कर लिया कंप्लीट, और मेरे को लगता है ये गाड़ी आने वाले समय में अपना आप में एक लीडर होगी। बहुत ज़बरदस्त जो है इसकी सेल्स फिगर जाने वाली है। फिलहाल जो है वेटिंग बहुत ज़्यादा है। sigma variant की बात कर लूँ पर्टिकुलरली तो इतनी वेटिंग है कि यहाँ पे एक एक साल की जो है आपको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। फिलहाल मैं बोल सकता हूँ गाड़ी बहुत ज़बरदस्त है। आपके पास है साढ़े बारह लाख रुपए, तो आप बिल्कुल बेझिझक इस गाड़ी पे जा सकते हैं। अगर आप पेट्रोल गाड़ी कंसीडर कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से Grand Vitara is one of the best option you can have. तो फिलहाल जो है यहाँ पे दोस्तों अपनी वीडियो को कर देते हैं खत्म। मिलेंगे अच्छी अच्छी वीडियो लेके, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।